आज का पार्थ है हमारा दो बैलों की कथा पार्थ को पढ़ेंगे और समझेंगे लाइन टू लाइन एक्स्प्लेनेशन के साथ जानवरों में गधा सबसे ज़्यादा बुद्धी हीन समझा जाता है सभी ने सुना है कि अगर किसी को भी कम अकल या बुद्धी हीन समझा जात है तो सबसे पहले यही कहा जाता है कि गधे हो तो इस तरीकी की जो पंक्तिया है उसका इस्तमाल और वाक्य जो है उसका इस्तमाल काफी हद तक हर किसी ने देखा और सुना होता है तो गधा क्यूंकि बहुत ही सीधा है साधारण है इसकी वजह से वो बुद्धी हीन की संग बेवकूफ कहना चाते हैं तो उसे गधा कहते हैं गधा सचमुच बेवकूफ है या उसके सीधे पन उसकी निरापद सहीशनुता ने उसे ये पदवी दे दी है इसका निश्चे नहीं किया जा सकता है गाए सींग मारती हैं ब्याई हुई गाए तो अनायास ही सिंहिक का जादा है इस वज़ा से उसको बेवकूफ होने की संग्या मिल गई है इस अर्थ में उसको प्रियोग किया जाता है व्यक्ति के लिए भी कि क्या वो गधा है क्यूंकि उसका सीधापन जो है उसको उसकी बढ़ाई ना कराके बल्कि उसका एक कमजोर पक्ष दिखाता है कि व सीधा से बुद्धी ही ने क्यूंकि वो सीधा है इस वज़ा से क्योंकि यह पार्ट जो है लेखक यहां पर उनका मोटिव यह है कि वो जानवरों में भी एक एमोशनल कनेक्ट होता है वो तो दिखाए ही साथ ही किस तरीके से आजादी से जुड़े होने की वज़ा से और इ दो जोकि भारत के लोग सीधे है और उनका सीधा पन और उनकी सही श्रुता यानि सहने की जो छमता है उनको यह बेवकूफ बणने की संग्या दे जाता इस वज़ा से आगे वढ़ते हैं ब्याई हुई गये ब्याई हुई मतलब जो बच्चा दे चुकी होती है उसे अनायास यानि एकदम ही बिना किसी बात के ही सिन्ही यानि शेरनी का रूख धारण कर लेती है जो बिना किसी बात के ही धावा बोल देती है कुट्ता भी बहुत गरीब जानवर है लेकिन कभी-कभी उसे भी क्रोध आही जाता है किन्तु गधे को कभी क्रोध करते नहीं सुना और नहीं देखा ही है जितना चाहे गरीब को मारो चाहे जैसी खराब सड़ी हुई घास सामने डाल दो उसके चहरे पर कभी आसंतोश यानि डिससेटिसफेक्शन जो है वो कभी दिखता ही नहीं है आसंतोश की चाहे भी ना दिखाई देगी यानि उसका सीधापन ऐसा है कि उसके साथ जितना भी पुरा विवार कर लो मारो और सड़ी गली घास सामने डाल दो आसंतोश की चाहे तो उसके मुग पर दिखती ही नहीं है वैशाक में चाहे एकाद भार कुलेल कर लेता हो पर हमने तो उसे कभी खुश होते नहीं देखा उसके चेहरे पर एक विशाद स्थाई रूप से छाया ही रहता है एक उदासी सी एक मायूसी सी छाई ही रहती है सुख दुख हानी लाब किसी भी दशा में उसे बदलते नहीं देखा गया है जैसा कि आम जीवन में होता है जानवरों के साथ भी होता ही है और व्यक्तियों के साथ तो अकसर होता है कि अगर उसे कोई चीज ऐसी है जो सुख दे रही है तो तुरंद उसके चेहरे पर वो भाव दिख जाते है दुख होता है तो उसकी भाव भी दिखते है उसक niece चल रहा है उसका तो क्या ये किसी का एक आप कह सकते हैं कि फायदा अठाने वाली बात हो गई कि गधे के लिए अगर उसका ये एक अच्छा वियवार है उसका एक अच्छा पईंट है तो क्या उसके साथ ये दुर्बेवार होना चाहिए कि उसको उसी के नाम से उसको क परमाकतना चाहिए और दूसरों के लिए एक संग्या बना देनी चाहिए रिशियों मुनियों के जितने भी गुण है वे सब उसमें पराकाष्ठा को पहुँच गए हैं यानि रिशी मुनि कैसे होते हैं शांत होते हैं त्यागी होते हैं और आप कुछ भी कहिए आप अपनी आप उनकी तपस्या को असानी से भंग नहीं कर सकते और अपने काम पर ही केंद्रित रहते हैं वही हल गदे का है कि जितने रिशी मुनि के गुण है सब उसमें दिखेंगे पराकाष्ठा पर यानि उच्चाई पर है पर आदमी उसे बेवकूफ ही कहता है सद गुणों का इ गुदार ले लिजिए गर आप सही काम कर रहोंगे सही कुछ कर रहे होंगे तो आप उल्टा फस जाते हैं उसमें तो ये सद गुणों का इतना नादर कहीं नहीं देखा गया है कदाचित सीधापन संसार के लिए उप्यूक्त नहीं है यानि कि किसी भी वे में जो सीधापन वो संसार के लिए तो अब किसी भी तरीके से वेल्यूट रही नहीं गया, उसकी वेल्यू तो संसार करता ही नहीं है सीधे पन की, देखिये न भारत वासीओं की अफ्रीका में क्या दूर्डशा हो रही है, वही बात लेकर अब लेखक सामने आ रहे हैं कि जिस तरह के सा अभी तक हमने चर्चा पड़ी कि गधे का क्या हाल है सीधा है, बहुत सीधा है कुछ भी गलत हरकत नहीं है गलत वेवार नहीं है रिशी मुनियों जैसा वेवार उसकी पराकाश्ठा पर है उसके बाद भी लोग उसे बेवकूप समझते हैं उसकी संग्या देते हैं गलत ठहराने के वे में भारत वाश्चियों के साथ भी ऐसे ही है अफरीका में उनके साथ यही दुर्दशा हो रही है क्यों अमेरिका में उन्हें गुसने नहीं दिया जाता बेचारे शराब नहीं पीते चार पैसे कू समय कू समय यानि की बुरे समय के लिए बचा कर रखते हैं जी तोड़कर काम करते हैं किसी से लड़ाई जगडा नहीं करते चार बाते सुनकर गम खा जाते हैं फिर भी बदनाम हैं कहा जाता है कि वे जीवन के आदर्श को नीचा करते हैं अगर वे भी इट का जवाब पत्थर से देखना सीख जाते तो शायद सब भे केलाने लगते लेखा किहां पर वेंगे करते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर इतना सीधा होने के बाद भी भारतवासियों के साथ जो अफ फिर भी वदनाम है कहा जाता है कि जीवन के आदर्श को नीचा करते हैं यानि कि एक अच्छी लाइफ स्टैल हाइफ लाइफ स्टैल राइफस्टैल को जो रही हैं थोड़ा बहुत मैंनद करके जो भी स्थे आपने बुरे समयले बचा कर रखते हैं तो उनके साथ इस तरी अपने आपको मेंटेन करके चल रहे हैं अपने थौट्स को भी और अपनी इंद्रियों को भी और साथ ही अपनी इच्छाओं को भी अगर वो भी इट का जवाब पत्थर से देना सीख जाते हैं यानि कि आप इतना कर रहे हो अब हम इस से भी बढ़कर करके दिखाएंगे अगर वो भी अंग्रेजों की तरह जवरदस्ती चीजों को कपजाना सीख जाते उनको लोगों को गुलाम करना सीख जाते तो शायद वो भी होते कि वो भी बहुत तेज हैं वो भी लोगों के बराबर में खड़े होते हैं शायद वो भी सभे के लाने लगते जपान की मिसा संसार में उसको गिंती उसकी होने लगी सभीजातियों में लेकिन गधे का एक छोटा भाई और भी है जो उससे कम ही गधा है अब यहां पर गधे की चर्चा की गई अभी तक कि गधा जो है इतना सीधा है उसका वेवार इतना ज़ाधा अनुकर्णिये विवार है उसके बाद भी लोग उसको इतना कमाकते हैं दूसरी चर्चा शुरू होती है गधे से भी एक छोटा भाई है जो उससे कम ही गधा है और वे है बैल जिस अर्थ में हम गधे का प्रियोग करते हैं और कुछ उसी से मिलते जुलते अर्थ में बच्या के ताउ का भी प्रियोग करते हैं बच्या के ताउ कौन हुए तो यहाँ पर बैल की बात हो लिए बच्या के ताउ का भी प्रियोग करते हैं जिस तरीके से हम गधे का प्रियोग करते हैं आम जीवन में उसी तरीके से उसी similar अर्थ में ही बच्छा के ताओ का भी प्रियोग किया जाता है कम आकने के लिए कुछ लोग बैल को शायद बेवकूफों में सर्वश्रेष्ट कहेंगे मगर हमारा विचार ऐसा नहीं है अब आप इसकी संग्या सभी ने डेली सोग देखें में भाबी जी घर पर है सबने देखा है वहाँ पर एक डेलोग बूला जाता है कि बैल हो क्या तो यहाँ पर किस संग्या में प्रियोग किया जा रहा है कम तराकने के लिए तो वही चीज यहाँ पर अब समझाए जा रही है आप कनेक कर सकते है मगर हमारा विचार ऐसा नहीं है बैल कभी-कभी मारता भी है कभी-कभी अडियल बैल भी देखने में आता है और भी कई रीतियों से अपना आसंतोष प्रकट कर देता है अतेव उसका इस्थान गधे से नीचा है लेखा कहते हैं कि मैं बैल को इतना जादा सीधा नहीं समझता जितना गधा है क्योंकि बैल जो है कभी-कभार अडियल सभाव दिखा देता है और बातों का जवाब भी दे देता है सींगे भी मार देता है जब उसे लगता है कि कुछ गलत है तो इसलिए उसका इस्थान गधे से थोड़ा नीचा है जूरी काची के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मोती अब बात यहाँ पर कहानी शुरू होती है हीरा और मोती की जूरी काची के दोनों बैल जो हैं उनके नाम थे हीरा और मोती दोनों ही पच्छाई पच्छाई यानि पश्चमी बैल थे पच्छाई जाती के थे देखने में सुन्दर, काम में चौकस, काम में चौकस यानि काम में हमेशा काम के लिए एक्टिव रहना, डील में उचे और जो उनका डील डॉल था, जो उनका शारेरिक रूपकार था, बहुत अच्छा खासा उचा लंबक कद वाले बैल थे, बहुत कुछ बोलना रहे हूं, तो संकेत भाषा हो गई, संकेतिक भाषा में विचार विने में, विचार विने में का मतलब होता है, विचारों का लेन देन, विने में का मतलब होता है, लेन देन करते थे, यानि वो दोनों जो बैल हैं, भाईचारा हो गया था, बहुत समय से एक सा कर लिया अपनी पूछों से कुछ वारतालाब कर लिया उन्होंने तो विचार विने में हो रहा है एक दूसरे के मन की बात कैसे समझ जाता था हम नहीं कह सकते अवश्य ही उनमें कोई ऐसी गुप्त शक्ति गुप्त शक्ति यानि छुपी हुई शक्ति है जिससे जीवों में का दावा करने वाला मनुश्य जो है वन्चित है कहने करते हैं लेखक यहां पर एक बड़ी बात बोल रहे हैं कि इनसान जो कि अपने आपको बहुत श्रेश्च समझता है कि वो कुछ भी कर सकता है वो इतना श्रेश्च होने के बाद भी यह नहीं पता लगा सकता कि यह जा यहां पर इनका एक वारतालाप का तरीका है चाटना और सूंगना और इस तरीके से वो अपने प्रेम को प्रकट करते हैं कभी कभी दोलों सींग भी मिला लिया करते हैं विग्रा के नाते से नहीं विग्रा यानी की लड़ाई जगडे लड़ाई जगडे के लिए नहीं अपनी सींग मिलाते हैं बलकि वो खेल रहे होते हैं या फिर आपस में जो है किसी भी तरीके का वारतालाप है या हास से विनोध है केवल विनोध के भाव से आत्मियता के भाव से जैसे दोस्तों में घनिष्टता होते ही धौल धपा होने लगता है कहने कारते हैं जैसे इंसान दोस्त होते हैं आपस में जब तो दोस्ती गहरी होने के बाद जिस तरीके से लोग आपस में खेल लेते हैं अगर आप किसी तरीके से उठा पटक भी कर रहे हैं एक दूसरे के साथ तो बुरा नहीं मना जाता हो एक खेल ही मना जाता है वैसे ही यहाँ पर सींग भिड़ा कर जो है दोनों बैल जो है अपनी दोस्ती में खेलते वे नजर आते वे दिखते हैं इसके बिना दोस्ती कुछ फुस फुसी कुछ हल किसी रहती है जिस पर ज़्यादा विश्वास नहीं किया जा सकता जिस वक्त ही दोनों बैल हल या गाड़ी में जोत दिये जाते और गरदन हिला हिला कर चलते उस वक्त हर एक की यही चेश्टा होती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा बोज मेरी ही गरदन पर रहे दोनों में इतना भाई चारा था कि जब भी हल चलाए जाते थे तो दोनों की ये कोशिश होती थी कि आधा से ज़्यादा भार जो है वो मुझ पर ही रहे दूसरे को तकलीफ ना हो दिन भर के बाद दुपहर या संध्या यानि शाम को दोनों जब खुलते तो एक दूसरे को चाट चूट कर अपनी थकान मुटालिया करते दोनों अपने प्यार को एक दूसरे को चाट कर जटाते थे नांद में खली और भूसा जो की सूखा भूसा सभी ने देखा है खली जो की उनके खाना ही होता है जिसमें कई बार जो है बहुत साई चीजे होती है आटा भी दिया जाता है जो की उनका ज्यादा बहतर खाना होता है पढ़ जाने के बाद दोनों साथ उठते साथ नांद में डालते और साथ ही बैठते भी एक मुँ हटा लेता तो दूसरा भी हटा लेता दोनों में इतना ज़दा भाई चारा था कि एक साथ नान में मुँ डालते खाने के लिए अपना और साथ ही बैठते अगर एक मुह हटा लेता तो दूसरा भी हटा लेता चाहे उसे और ज़रुत महसूस क्यों न हो रही हो खाने की संयोग की बात है ये कोइंसिडेंसी होता था कि जूरी ने एक बार गोई को ससुराल भेज दिया बैलो को क्या मालूम वे क्यों भेजे जा रहे हैं समझे मालिक ने हमें बेज दिया जूरी जो है अब दोनों बैलो को अपने ससुराल भेज देता है यानि अपनी पतनी के माई के भेजता है और बैलों को नहीं समझ में आता है कि वो क्यूं बेच जा रहें मालिक ने हमें बेच दिया है ऐसा उनको समझ में आ जाता है और अपना यूँ बेचा जाना उन्हें अच्छा नहीं लगा अच्छा लगा या बुरा कौन जाने पर जूरी के साले गया को घर तक गोई ले जाने में दातों पसीना आ गया यानि कि जो जूरी का साला है जिसका नाम है गया गया को घर तक दोनों बैलों को ले जाने में उसको पसीने छूट गया पीछे से हागता तो दोनों दाइवाय भागते पगहिया पकड़कर आगे से खीचता पगहिया यानि जो उनके डोरी बांधी जाती है या फिर रसी बांधी जाती है जिससे कि उनको पकड़े रखा जा सके उसे पगहिया कहते हैं पगहिया पकड़कर आगे से खीचना तो दोनों पीछे को जोर लगाते अब जब बैलो को य की गई तो उन्होंने बहुत पसी ने छुड़ा दिये लेकिन वहां पर आसानी से जाने को राजी नहीं हुए उन्हें जब पीछे से हांका जाता तो दायबाय भागते पगहिया पकड़ा जाता तो वह उसको खीचते तो दोनों पीछे को जोर लगाते जिससे कि उसको कोई ल गया दरना जिससे कि वो आगे नहीं जाना चाते इसका संकेट देना अगर ईश्वर ने उन्हें वाड़ी दी होती यानि उन्हें बोलने की शम्ता दी होती तो जूरी से पूछते कि तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हो यानि बैलों की बात के बात कि जारी कि होना ऐसा है कि जैसे लगता है कि वो अगर उन्हें इश्वर ने आज वानी दी होती बोलने की शमता दी होती तो वो जूरी से जिरूर पूछते कि तुम हम गरीवों को क्यों निकाल रहे हो हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर नहीं उठा रखी अगर इतनी महना से काम नह पेच दिया तो यह जानवरों के यानि उन दोनों बैलों की मन की बात है जब वो किसी दूसरे के साथ उनके साथ जाने को मजबूर हो रहे थे तो उनके मंद में यह बाते आ सकती है कि क्यों उनका मालिक उन्हें बेच रहा है और उन्होंने तो कभी भी किसी प्रकार की कोई शिकायत नी कि उन्होंने जो जैसा रखा वैसा वे रहे जैसा खाने को दिया उन्होंने वैसा खाया और जिस तरीके का काम निकाला उन्होंने उस तरीके का काम लिया और अगर कम लग रहा था तो और काम ले लेते लेकिन इस तरीके से किसी जालिंग के हाँ बेशते तो नहीं संध्या समय दोनों बैल अपने नए स्थान पर पहुँच गए दिन भर के भूखे थे लेकिन जब नांद में लगाए गए तो एक ने भी उसमें मूह नहीं डाला या आप उनका गुसा कह सकते हैं या उनके साथ ये जो हुआ है वो एक बुरा विवार है उसके कारण उन्होंने नांद में मूह नहीं डाला और उन्होंने कुछ भी निक है सारा दिन भूखे होने के बाल भी दिल भारी हो रहा था जिसे उन्होंने अपना घर समझ रखा था आज उनसे छूट गया वह नया घर नया गाओं नए आदमी और उन्हें बेगानों से लगते थे पराय ऐसे लगते थे दोनों ने अपनी मूख भाषा में सलाह की दोनों ने ही सांकेतिक भाषा में आपस में सलाह की एक दूसरे को कंखियों से देखा कंखियों से मतलब एक से इशारा करते हुए साइड लुक देना जो होता है कंखिया कहते हुए उसे एक दूसरे को कंखियों से देखा और लेट गए जब गाउं में सोता पड़ गया यानि पूरा गाउं जब सो गया तो दोनों ने जोर मार कर पगहे तुड़ा डाले जिससे उनको बांधा गया था तोड़ दिया जूरी प्रता का सोकर उठा तो देखा कि दोनों बैल चरनी पर खड़े हैं दोनों की गरदनों में आदा आदा गराव लटक रहा है यानि कि जब जूरी सुबह उठा तो जूरी ने उन दोनों ही बैलों को जिनको उन्होंने अपने ससुराल भेज दिया था वो उसके सामने खड़े दिख रहे हैं गुटने तक पाव कीचड से भरे हुए हैं और दोनों की आखों में विद्रोह में इस ने जलक रहा है ऐसा इसने जो सवाल करता है कि तुमने हमने तुमको इतना प्रेम किया है तुम्हारे साथ तुम्हारी इतनी सेवा की तुमने ज गड़ रहे हैं तो उसको कहते हैं विद्रोह में इसने जो कि वो दोनों बैल अब इस वक्त जूरी से कर रहे हैं और अपने इस विद्रोह में इसने को प्रकट कर रहे हैं जूरी बैलों को देखकर इसने से गदगद हो गया जूरी जो है वो बैलों को देखकर उसका इसने और भी बढ़ जाता है दोड़ कर उन्हें गले लगा लेता है प्रेम आलिंगन प्यार से उनको गले लगाता है चुम्बन करता है और वे द्रिश्य बड़ा ही मनोहर था बहुत ही मोहित करने वाला द्रिश्य था जहां पर दो जानवर जो है अपनी भावनाओं को प्रकट कर और अपनी भावनाओं को प्रकट करने के लिए शब्दों की जरोत नहीं है वो किस तरीके से गैरों से अपना पीछा छुड़ा कर जूरी के पास तक पहुँच गए है ये उनके प्रेम को दर्शाता है जिसके लिए कुछ भी बोलने की जरोत नहीं है घर और गाओं के लड जानवर ऐसा करते ही है बाल सभा में ने निश्चे किया दोनों पशुवीरों को अभिनंदन पत्र भी देना चाहिए कोई अपने घर से रोटिया लाता है कोई गुड कोई चोकर कोई भूसी एक बालक ने कहा ऐसे बैल किसी के पास ना होंगे दूसरे ने समर्थन किया यान इस बात का उत्तर देने के लिए करने का किसी को साहस नहीं हुआ सब ने इस बात को स्विकार किया जूरी की इस तरी ने बैलो को द्वार पर देखा तो जल उठी यानि जूरी की जो पत्नी है जब उन्होंने बैलो को वापस अपने ही घर में देखा तो वो जल गई यानि उसे इस बात से समस्या हुई बोली कैसे नमक हराम बैल है कि एक दिन वहां कामना क्या भाग खड़े हुए जूरी अपने बैलों पर ये आक्षेप सुनना सका नमक हराम क्यों है चारा दाना ना दिया होगा तो क्या करते इस्तरी ने रोब के साथ कहा बस तुम ही तो बैलों को खिलाना जानते हो और तो सभी पानी पिला पिला कर रखते हैं जूरी ने चिड़ाया चारा मिलता तो क्यों भागते स्तरी चिड़ी भागे इसलिए कि वे लोग तुम जैसे बुद्धों की तरफ बैलों को सहलाते नहीं है खिलाते हैं तो रगड कर जोतते भी हैं यानि जम कर उनसे महनत करवाते हैं ये दोनों ठहरे कामचोर भाग निकले अब देखू कहां से खली और चोकर मिलता है सूख है भूसे के सिवा कुछ ना दोंगी खाएं चाहें मरें अब यहां पर क्योंकि वो दोनों बैल जूरी की प बतनी जो है उनको ये बात अच्छी नहीं लगती है और उस पर वो अपना क्रोध जताती है और कहती है कि ये कामचोर हैं काम नहीं करना चाहते हैं तुम बुद्धू हो जो इन्हें सहलाते हो जानवर है इनसे रगड कर काम लेना चाहिए अगर खिलाते भी हो तो अब आदेश दियाので बैलो ने नान्ंद में मुझे डाला तो फीका फीका ना कोई चिकनाहट ना कोई रस क्या खाएं आशा भरी आँखो दौर कोई ताकने ना दादा पीछे से तुम भी उनी किसी कहोगे फिर यहां पर वो भी कहता है कि मैं छुप छुपा कर नहीं डाल सकता अगर मालकिन को पता लग गया तो फिर वो गुस्सा करेंगी और फिर तुम भी उनी के साथ खड़े हो जाओगे दूसरे दिन जूरी का साला फिर आया और बैलो को ले चला अबकि उसने दोनों को गाड़ी में जोता गाड़ी से बांद कर वो वहां से ले कर गया दो चार बार मोती ने गाड़ी को सड़क की खाई में गिराना चाहा मोती को और हीरा मोती दोनों ही जूरी के साले यानि गया के साथ नहीं जाना चाहते थे पर एक बार जूरी का साला फिर वापस आ जाता है और आपकी बार गाड़ी में जोता हुए ले जाता है और इसका गुस्सा जो है हीरा और मोती दोनों में है और इसके लिए वो पूरी मोटी रस्यों से बांधा और कल की शरारत का मजा चखाया फिर वही सुखा भूसा डाल दिया और अपने दोनों बैलों को खली चूनी और सब कुछ दी यानि कि उसने इन दोनों बैलों ने जो भी कुछ कल किया उसका सबक सिखाने के लिए गया ने क्या कि इन दोनों को ले जा पड़ी से भी नहीं चूता था, उसकी टिटकार पर दोनों ऊड़ने लगते थे, यहाँ मार पड़ी आहद् सम्मान की व्यथा तो थी ही, उस पर मिला सूखा भूसा, यानी कि बैलो को लगता है कि सम्मान को तो आहत हुआ ही है उनके और उसकी जो व्यथार है यानी उसका जो दुख है वो तो है ही और साथ में खाने को भूसा भी मिला तो वो भी सूखा दान्द की तरफ आखें तक नहीं उठाई उन्होंने दूसरे दिन गयाने बैलो को हल में जोता पर इन दोनों ने जैसे पाउन ना उठाने की कसम खाली थी वे मारते मारते ठक गया पर दोनों ने पाउन नहीं उठाया एक बारत जब उस निर्दई ने हीरा की नाक पर खुब डंडे जमाए तो मोती का गुसा काबू के बाहर हो गया हल लेकर भागा हल रसी जुआ जोत सब टू टाट कर बरावर हो गया गले में बड़ी बड़ी रस्या ना होती तो दोनों पकड़ाई में ही नहीं आते यानि आज दोनों पकड़ में नहीं आते जब हल जोतने की बात आई तो दोनों ने अपने पैर जमा लिये क्योंकि उनके अंदर ये गुस्सा था वो गया के साथ नहीं रहना चाते थे और ना उसके साथ काम करना चाते थे और उस गुस्से को निकालने के लिए उस बदले को लेने के लिए उन्होंने पैर जमा से लिया और हल जोत नहीं दिया और फिर उसके बाद नाक पर वार करने पर नाक पर जब वार किया गया तो मोती को खुब गुससा आया और उसका उसने बदला लेना चाहा और हल रसी जोत सब लेकर वो भाग खड़ा हुआ अगर गले में मोटी मोटी रस्या नहीं होती बड़ी रस्या नहीं होती तो आज दोनों पकड़ में भी नहीं आते हीरा ने मूख भाशा यानि संकेतिक भाशा में कहा भागना व्यर्थ है यानि इस वक्त यहां से भागना बेकार है मोती ने उत्तर गया तुम्हारी तो इसने जान ही तुमने तो तुम्हारी तो इसने जान ही ले ली थी अब की बड़ी मार पड़ेगी पड़ने दो बैल का जन में लिया है तो मार से कहा तक बचेंगे अब दोनों यहां पर मुख भाशन बाते करते हैं कि यहां से अभी इस वक्त भागना वेर्थ है बेकार है इसका पड़ने दो बैल का जनम लिया है तो मार से कब तक हम बचेंगे गया दो आदमियों के साथ दोड़ा आ रहा है दोनों के हाथों में लाठिया है मोती बोला कहो तो दिखा दू कुछ मजा मैं भी लाठी लेकर आ रहा है हीरा ने समझाया नहीं भाई खड़े हो जाओ मुझे कि उसने इस वक्त मार पीट नहीं की नहीं तो मोती भी पलट कर पड़ता उसके तेवर देखकर गया और उसके सहायक समझ गये कि इस वक्त टाल जाना ही मसलहत है यानि इसी में भलाई है कि इस बात को टाल दिया जाया भी क्योंकि बैल जो है गुस्से में अगर अभी उसने लाठी चला दी होती तो शायर हीरा और मोती भी इस बात का जवाब देते आज दोनों के सामने फिर वही सूखा भूसा लाया गया दोनों चुपचा खड़े रहे घर के लोग भोजन करने लगे उस वक्त छोटी सी लड़की दो रोटियां लेकर निकली और दोनों के मुझ में लड़की के रूप में आया जो दोनों को एक एक रोटी दे गया और यहां पर पता लगता है कि बैलों को भी जो है वह भावनात्मक रूप से जुड़ा हुआ कि इस तरीके से देखा जा रहा है कि प्यार से दिवी एक रोटी भी उन्हें कितनी प्यारी लगी लड़की भै वास्वा कि इस घर में भी किसी सज्जन का वास होता है और यह लड़की जो दोनों बैलों को प्यार से रोटी दे गए और लड़की भैरो की थी और उसकी मा देंत्रों भावनात्मक रूप से जुड़ते हुए महसूस करते हैं दोनों दिन भर जोते जाते डंडे खाते अर और रात को वही बाली का उन्हें दो रोटियां खिला जाती। अब ये इनका रूटीन हो गया था। कि दोनों दिन भर जोते जाते दिन भर उनसे काम लिया जाता वे धंडे खाते और आड़ते भी शाम को थान पर फिर बन दिया जाता और रात को फिर वही बालिका उन्हें दो रोटियां भी खिला जाती प्रेम के इस प्रसाद की ये बरकत थी कि दो दो गाल सुखा भूसा खा कर भी दोनों दुरबल नहीं होते थे मगर दोनों की आँखों में रोम रोम में विद्रोह भरा हुआ था एक दिन मोती ने मुख भाशा में का अब तो नहीं सा जाता ही रा क्या करना चाहते हो एकाद को सींगों पर उठा कर फैक दूँगा लेकिन जानते हो वो प्यारी लड़की जो हमें रोटियां खिलाती है उसी की लड़की उसी की लड़की है जो इस घर का मालिक है ये विचारी अनाथ ना हो जाएगी तो मालकीन को ना फैक दूँ वही तो उस लड़की को मारती है लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है ये भूले जाते हो तुम तो किसी तरह निकलने ही नहीं देते बताओ तुड़ा कर भाग चलें हाँ ये मैं स्विकार करता हूँ लेकिन इतनी मोटी रसी तूटेगी कैसे इसका एक उपाय है पहले रसी को थोड़ा सा चबालो फिर एक जटके में जाती है यानि कि पहले थोड़ा सा रसी को चबालो तो थोड़ी कमजोर हो जाएगी और जो मोटी रसी है उसका कुछ रेशा तूट जाएगा फिर इसको जटके से तोड़ा जा सकता है रात को जब बाली का रोटिया खिला कर चलेगी दोनों रस्यां चबाने लगे पर मोटी रस्य मूँ में ना आती थी बेचारे बार बार जोर लगा कर रह जाते थे सहसा घर का द्वार खुला और वही लड़की निकली दोनों सिर जुका कर उसका हाथ चाटने लगे दोनों की पूछे खड़ी हो गई उसने उनके माथे सला और बोली खोले देती हूँ चुपके से भाग जाओ नहीं तो यहां लोग मार डालेंगे आज घर में सला हो रही है कि इनकी नाकों में नाथ डाल दी जाए उसने गराओं खोल दिया पर दोनों चुक्चाप खड़े रहे मूती ने अपनी भाशा में पूछा अब चलते क्यों नहीं हीरा ने कहा चले तो लेकिन कल इस अनाथ पर आफ़त आएगी सब इसी पर सल्दे करेंगे सहसा बाली का चले दोनों फूफा वाले बैल भागे जा रहे हैं ओ दादा दादा दोनों बैल भागे जा रहे हैं जल्दी दोड़ो और इस तरीके से यहां पर लड़की ने जो मदद की है बैलो की और बैलो को ये बोला है कि वो यहां से चले जाएं क्योंकि उनके साथ और भी ज़धा दुरवेवार होने वाला है लेकिन बैलो के हिर्दे में वो भावनातमक जो जुड़ाव है लड़की के लिए वो है अभी भी और वो सोचते हैं कि हम तो भाग जाएंगे लेकिन इस लड़की के साथ बुरा वेवार होगा लेकिन लड़की पूरी प्लैंट थी उसने बैलो को खोला बैलो को भागने की इजाज़त भी दी और घरवालो को बताया भी कि वो भाग रहें जिसे कि उस पर कोई शक भी ना करे